हरियाणा में रोहतक जिले की महम विधानसभा सीट से हरियाणा जनसेवक पार्टी के उम्मीदवार पूर्व विधायक बलराज कुंडू पर कुछ लोगों ने हमला कर दिया। धक्का मुक्की में उनके कपड़े फट गए और निजी सचिव घायल हो गए। विवाद बढ़ने पर समर्थकों ने कुंडू को बाहर निकाला। कुंडू ने पूर्व मंत्री आनंद सिंह दागी पर हमला करने का आरोप लगाया है। हालाँकि आनंद दागी ने आरोपों को नकारते हुए कहा कि बलराज कुंडू ने खुद अपने कपड़े फाड़े हैं। बलराज कुंडू ने वीडियो जारी कर आरोप लगाया कि मैं मदीना के बूथ नंबर 134 पर निरीक्षण करने के लिए गया था। वहां कांग्रेस उम्मीदवार बलराम दांगी के पिता आनंद दांगी अपने 20-25 समर्थकों को लेकर जबरदस्ती बूथ में घुस आए। उन लोगों ने हमारे साथ हाथापाई करनी शुरू कर दी। धक्का मुक्की में मेरा कुर्ता फट गया। मेरे पीए के साथ मारपीट की गई। उसके मुंह पर चोटें आई हैं, कपड़े फटे हुए हैं। मेरी सबसे अपील है कि वह शांति बनाए रखें। आनंद सिंह दागी ने कहा है कि मैं मदीना गांव के बूथ में निरीक्षण करने के लिए गया था। वहां मैंने देखा कि हजपा के उम्मीदवार बलराज कुंडू ईवीएम मशीन के पास खड़े हैं। मैंने इस पर आपत्ति जताते हुए उन्हें वहां से हटने को कहा। इसके बाद बलराज कुंडू ने अभद्र भाषा का प्रयोग करना शुरू कर दिया, इसलिए मैं वहां से चला गया। जब तक मैं बूथ पर था तब तक कुंडू के कोई कपड़े नहीं फटे थे और न ही उनके पीए के साथ मारपीट हुई थी। कुंडू ने खुद अपने कपड़े फाड़े हैं, यह उनका प्रोपेगेंडा है और कुछ नहीं। मतदान शांतिपूर्वक चल रहा है। महम विधानसभा सीट पर भाजपा ने भारतीय टीम के पूर्व कप्तान दीपक निवास हुड्डा को टिकट दिया है। कांग्रेस के बलराम दांगी चुनाव लड़ रहे हैं। 2019 में निर्दलीय चुनाव लड़कर जीतने वाले बलराज कुंडू इस बार अपनी पार्टी हरियाणा जनसेवक पार्टी के टिकट पर चुनाव मैदान में हैं।